नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Gaadi Start की एक और नई वीडियो में। और गाइज आज की वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं Honda CB350RS bike का। और गाइज बाइक का लुक काफी जबरदस्त है और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस बाइक की हर एक डिटेल के बारे में, जैसे कि क्या आपको इस बाइक से माइलेज मिलती है और कितनी इस बाइक की टॉप स्पीड है। इसके अलावा आपको इस बाइक में क्या क्या नए फीचर जो है वो देखने को मिल जाते हैं। तो गाइज अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को तो लाइक करना बनता है। तो चलिए गाइस अब बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो गाइस कुछ इस तरह की लुक्स हैं Honda CB350 RS की। यहाँ पर ये वाली जो बाइक है वो मार्केट में दो कलर में अवेलेबल है, black with pearl spot yellow और रेडिएंट रेड मेटेलिक। यहाँ पर गाइस आज की वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं black with pearl spot yellow colour का। और यहाँ पर बात की जाए इस बाइक के एक्स शोरूम प्राइस के बारे में, तो इस बाइक का एक्स शोरूम प्राइस है दो लाख चार हजार रुपए और ये वाली बाइक आपको ऑन रोड लगभग तीन लाख पच्चीस हजार के आसपास की मिलने वाली है। और गाइस अगर आप इस बाइक के बारे में और इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं शोरूम की कॉन्टैक्ट डिटेल को मेंशन कर रहा हूं, तो वहां पर जाके आप उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की कीज इस बाइक के साथ देखने को मिल जाती हैं। तो गाइज फ्रंट से इस बाइक का लुक कुछ इस तरह का है और आपको लुक कैसा लग रहा है ये तो आपको मेरे को प्लीज कमेंट करके बताना है। तो यहाँ पर आपको इस बाइक के फ्रंट में round shape bi functional LED headlamp देखने को मिलती है, जो कि बोथ लो और हाई बीम पर वर्क करती है। और यहाँ पर आपको इस बाइक के रेयर में कुछ इस तरह की स्टाइलिश एलईडी टेललाइट देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको कुछ इस तरह के इस बाइक में एलईडी टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं और इनका जो डिजाइन है वो काफी ज्यादा प्यारा है। और यहाँ पर ये जो बाइक है वो आपको कुछ इस तरह के ड्यूल टोन कलर में देखने को मिलती है, जो कि येलो और ब्लैक कलर कॉम्बिनेशन में आती है। और गाइस आपको इस बाइक के लुक कैसी लग रही है ये तो आपको मेरे को प्लीज कमेंट करके बताना है। और गाइस वीडियो में आगे जाके हम इस बाइक का एग्जॉस्ट नोट सुनने वाले हैं और देखेंगे कि भाई इसके एग्जॉस्ट नोट में कितना दम है। तो गाइस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो यहाँ पर बात की जाए इस बाइक के इंजन के बारे में, तो यहाँ पर आपको इस बाइक में देखने को मिलता है 348 सीसी single cylinder four stroke engine और ये इंजन प्रोड्यूस करता है 21.07 पीएस की मैक्सिमम पावर, वो भी 5500 आरपीएम पर। और यहाँ पर आपको इस बाइक से 30 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिल जाता है, वो भी 3000 आरपीएम पर। यहाँ पर इस बाइक की 15 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है और यहाँ पर इस बाइक में आपको 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर अगर बात की जाए इस बाइक के कर्व वेट के बारे में, तो इस बाइक का 179 केजी का कर्व वेट भी आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर गाइस अगर बात की जाए इस बाइक से मिलने वाली माइलेज और टॉप स्पीड के बारे में, तो इस बाइक में आपको 40 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज जो है वो आसानी से देखने को मिल जाएगी। और ये वाली जो बाइक है वो आसानी से 143 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड जो है वो आसानी से टच कर लेती है। और गाइस अगर आप इस बाइक को ऑन करते हो और आपको कितनी इस बाइक से टॉप स्पीड और माइलेज मिल रही है, तो ये तो आपको हमें प्लीज कमेंट करके बताना है।
और गाइस एक बार इस बाइक का एग्जॉस्ट नोट सुन के देखते हैं और चेक करते हैं कि इस बाइक के एग्जॉस्ट नोट में कितना दम है। तो गाइस बेहतर एक्सपीरियंस के लिए आप अपने हेडफोन का यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर बात की जाए इस बाइक के फ्रेम के बारे में तो इस बाइक का जो फ्रेम है, वो बेस्ड है half duplex cradle frame design के ऊपर, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग माना जाता है। और इसके अलावा बात की जाए इस बाइक के फ्रंट सस्पेंशन के बारे में तो यहाँ पर आपको इस बाइक के फ्रंट में टेलीस्कोपिक फॉक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे और यहाँ पर आपको इस बाइक के रियर में ट्विन हाइड्रोलिक सस्पेंशन जो है वो देखने को मिल जाते हैं। और अगर बात की जाए इस बाइक के ब्रेक सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आपको इस बाइक के फ्रंट में थ्री टेन mm की फ्रंट डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगी और यहाँ पर आपको इस बाइक के रियर में टू फोर्टी mm की रियर डिस्क ब्रेक जो है वो देखने को मिलने वाली है। और यहाँ पर आपको इस बाइक में dual channel ABS as a standard safety feature देखने को मिलेगा। और अगर बात की जाए टायर साइज़ के बारे में तो यहाँ पर आपको इस बाइक के फ्रंट में मिलेगा 19 इंच का व्हील और यहाँ पर आपको इस बाइक के रेयर में मिलेगा 17 इंच का व्हील। यहाँ पर गाइस अगर बात की जाए टायर विड्थ के बारे में तो जो फ्रंट टायर की विड्थ है, वो रहने वाले गाइस 100 mm की और जो रेयर टायर की विड्थ है, वो आपको देखने को मिलेगी 150 mm की। और गाइज़ अगर बात की जाए इस बाइक के डायमेंशन के बारे में तो जो भी इस बाइक के डायमेंशन है, वो आप अपने स्क्रीन के ऊपर भी देख रहे होंगे। यहाँ पर बात की जाए इस बाइक के कंसोल के बारे में तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का डिजिटल प्लस एनालॉग कंसोल इस बाइक में देखने को मिलता है और कंसोल की लुक यार काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आ रही है। और यहाँ पर आपको इस कंसोल के अंदर gear position indicator, real time mileage, trip meter, speed, distance to empty और आपको ऐसे कुछ बहुत सारे फीचर इस कंसोल के अंदर देखने को मिल जाते हैं। और अगर बात की जाए हैंडल बार के ऊपर स्विच के बारे में तो कुछ इस तरह के इस बाइक में आपको हैंडल बार के ऊपर स्विच देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस अगर बात की जाए इस बाइक के कुछ की फीचर के बारे में तो ये वाली जो बाइक है वो इस सेगमेंट की ऐसी पहली बाइक है जिसके अंदर हमें टॉर्क कंट्रोल सिस्टम जो देखने को मिल रहा है। और इसके अलावा अगर बात की जाए इस बाइक के कुछ और फीचर के बारे में तो यहाँ पर आपको इस बाइक में side stand engine cut off, dual channel ABS, hazard light, LED indicator, 14 spoke alloy wheels और आपको इस बाइक में हीट प्रोटेक्टर देखने को मिल जाता है। और गैस अगर बात की जाए इस बाइक के सिटिंग कंफर्ट के बारे में तो जो इस बाइक की सीट है वो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है और यहाँ पर इस बाइक की सीट को बिल्ड करने में काफ़ी प्रीमियम मटेरियल का यूज़ किया गया है। इसके अलावा यहाँ पर आपको कुछ इस तरह के इस बाइक में स्पोर्टी ग्रैब रेल देखने को मिलते हैं, जो कि पिलियन के लिए काफ़ी आसानी रहती है इनको पकड़ने में। तो गाइस ये था review Honda CB350 RS का। I hope guys कि आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। तो गाइस अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और गाइस अगर आप इस बाइक के रिगार्डिंग कोई और इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में शोरूम की डिटेल प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो वहाँ पर जाके आप इस बाइक के बारे में उनसे पूछ सकते हैं। तो गाइस बहुत ही जल्द मिलेंगे आपसे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे।